नमस्कार निकोबा डाइम से आपका स्वागत है मैं हूँ तरुन कारतिक और आज हमें डॉली गन चौक में और इस टोरी को शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ आप इस न्यू स्टोरी को जहां भी देख रहे हैं चाहे वह फेस्बुक में हो या एक टॉलेट है और पीबीमसी ने इस तरह के स्मार्ट टॉलेट जो है अलग अलग जगाओं पर पूरे पोर्बलर शेहर में जो है इंस्टॉल किया है और अभी हम जिस एरिया में खड़े है यह एक हाई फूटफॉल एरिया है और मैं अपने कैमरामन को कहूंगा आपको प से बस चड़ने के लिए भी रोग दोनों साइड के बस चांड में जो है वेट करते हैं तो इसी यही सोच के पीबीमसी ने शायद यहां पर स्मार्ट टॉलेट को इंस्टॉल किया यहां पर जो भी लोग आते हैं वो इसका इस्तमाल करेंगे और उनको जो है सुईदा प्रा है किया क्लोज है ज या क्या है इसमार्ट टॉलेट को टूटली क्लोस कर दिया गया अब देख सकते हैं यहां पर उपेट उपयर बटन भी नहीं है वेकर तो स्टॉलेट करैंड कीजिकतर लाइशी है रसी के जरी बांद के रखा गया था और उसके बाद जो है टोटली जो है इसको इसमें लॉक लगा दिया गया और मैं आपको बता दो इस स्मार्ट टॉयलेट को लगाने में जो है पीवियम सी ने कई लाक रुपए लगाए होंगे और पॉब्लिक की सुवीदा के लिए और पॉब्लर सिटी को स्मार्ट बनाने के लिए स्मार्ट टॉयलेट को इंस्टॉल किया गया था और यह एक लौता स्मार्ट टॉयलेट नहीं है पूरे पॉब्लर सिटी में कई सारे स्मार्ट टॉयलेट है जो की पीवियम सी ने लगाए है और हम आज आपको पूरे पॉब्ल जाना चाहेंगे यह जो स्मार्ट टोलेट पहला ना हम आपको मिला है आपको दिखाएंगे वह तो बिल्कुल भी ओपरेशनल नहीं है और बंद कर दिया गया और इससे लोगों को जो है बिल्कुल भी जो है फाइदा नहीं मिल रहा है तो आगे हम आपको बाकी जगा लेकर ज चौक था उसमें जो स्मार्ट टॉलेट इंस्टॉल किया था पीबी एम सी ने वह डिस फंक्शनल था और इस वक्त हम जो है डेरी फार्म चौक में खड़े हैं अपने कैमरा में को आँगा आपको पैन करके दिखाएं तो डेरी फार्म चौक का भी जो है सेम स्टॉरी है डेरी सब लोग जो है है कि अपने घरों में जाने के लिए अपने अपने ऑफिस में जाने है और कई लोग जो है बसरी गाते और यह यहाँ से जो है बस अवेल करते हैं तो इसी को नजर में रखते हुए शयाद पीबीम कहीं ने डेरिम चौक में एक स्मार्ट टॉलेट यहां पर पुछ बटन तो है पर हमने यहां के लोगों से पता किया तो उन्होंने हम को जो है जिसतों तंदर रखना चाहिए था धूर भी नहीं चाहिए और दूसरी बात xi eight भी है जो है one इस फंक्शनल है हमने यहां कि लोगों से बात कि उन्हों है ये शब्सक्षणल और अभी तक हमको एक भी ऐसा स्मार्ट टॉस्ट स्मार्ट से लेकर यह वाला जो कि दिस्ट्वच्णल है तो अभी हमने थोड़े देर पहले आपको चोजो है जो है दुस्समार्ट ट्यालेट एक टाइलेट जो है वह समय स्मार्ट टॉलेट लेकिंशंतल स्मार्ट टॉलेट तो यह एक वाटर एंटियम के सामपने पर्वित्साइनल a. जो है एक जो है पोस्टर दिपका दिया है और हम आपको बताते हैं यह जो ओड़। हैं यह अंडर मेंटेनस और पिछे काफी दिनों से अंडर मेंटेनेंस यह हमने इसका जो टांक च्च चाहिए तो इसका जो टांक है वह पानी से बरहा है शायद इसमें मैं किसी तरह की जो है परिशानी है जिसके वाज़ा कि टेक्निकल फॉल्ट है जिसके वज़ा से जो है यह काम कर रहा हम आपको बता देंग यह लिए सेम कंपनी है सीक्योर और लिखा हो यह सेम कमपनी है जो स्माट ट्वालेट इंस्टॉल करती है उसी ने इस वॉटर एक हैं को भी छाहिद ढहिए और मैंटेंड भाइब वॉला इस वाटर यौ पता दिया टोटली अंडर मेंटेंड और ये पहला वाटर एक्याम हो कि दिखा रहा रहे हैं जो कि हमें मिला है और यह अंदर मेंटेनेंस तो आगे हम और भी WISSA यह स्मार्ट टाइलें अर्पोलिन कांसिल की एरिया के अंदर पर जो स्मार्ट में नौसे मैंजोर ही टार यह अर्या सच में काम ने तो यह सब्सक्राइब दिखाएंगे और यह भी दिखाएंगे कि यह फंक्शनल है कि डिस्फंक्शनल है तो इससे पहले हमने आपको दिखाए डेरी फाम चौक में जो वाटर एटियम पीबीम सी इंस्टाल किया है वह तोटली अंडर मेंटेनेंस है और वह जो है कई कई दिनों से कई महीनों से जो है पब्लिक को सर्विस नहीं दे पा रहा है और अभी हम आपको दिखाते हैं कैमरा में से कहूंगा इस बोड़ पे फोकस करें एक फांडेशन स्टोन का बोड़ है और इसमें आप देखिए इंस्टॉलेशन आफ और प्लांट वाटर एटियम न लगाया था और मैं कैमरामन को कहूंगा आपको यह बोड दिखाए यह इनाउग्रेशन का जो बोड़ है मिस्टर कुल्दी प्राइश शर्मा ने जो है इसको इनाउग्रेट किया था सुनेल आंचिपा का उस टाइम के डेप्यूटी कमिशनर और सेकेटरी पी बीएंसी आर शर्मा ने और मुझे अच्छा याद है इस वाटर एटियम को इनाउग्रेट करने पर जो है हमें एक प्रेस रिलीज भी रिसीव हुआ था मेंबर ऑपार्लेमेंट की ऑफिस से और उस प्रेस रिलीज को जो है निकोबार टाइम्स ने भी टेक स्टोरी के जरिये आप तक प यह चाहते हैं कि आपको जो है दिखाए कि दो महिने में जो है अंडर मेंटेनेंस का यह अब लगा दिया गया है आप देखिए वाटर एटियम जो है डिस फॉंक्शनल है ब्लो महिने के अंदर है यह ये वाटर मेंटेंस में जो है Dairy farm water ATM underneath maintenance और ये जो है पप्लिक को सर्विस नहीं दे रहा है तो हम आप से भी सवाल करना चाहेंगे और बिना maintenance के water ATM दो महिना भी नहीं चल सकता क्योंकि PBMC ने इस तरह के water स्मार्ट ट्वालेट जगा जगा पर लगाए हुआ है पूरे पोर्वले सिटी में और हम आपको बताए जो वह वह स्मार्ट ट्वालेट है यह सारे वट्र ट्वालेट अब अभी तक जितने भी हमको मिले हैं सारे के सारे डिस्वंक्शनल है और पब्लिक को जो है इन से किसी भी तरह का फाइदा नहीं हो रहा है तो इससे पहले हमने आपको कई सारे वाटर एटियम और कई सारे स्मार्ट टॉइलेट दिखाया अलग अलग जगा पर डॉली गंज में डेरी फार्म और कोई भी नहीं काम कर रहा था तो इस वक्त हमें जंगली गाट के जो बर्निंग हाट है उसमें और यहां पर जो है एक व मैं क्यामरमेन को कहूंगा आपको पास से दिखाया यहां पर कम से कम इस वाटर एटियम में जो है स्क्रीन तो काम कर रहा है यहां पर स्क्रीन में लिखकर आ रहा है और जिससे उमीद यह जागी है कि वाटर एटियम जो है जरूर काम करता होगा तो यहां पर एक बॉटल है और हमारे पास जो है एक रुपी गैन्ट तॉ हम इंसर्ट करते यह पर इंसर्ट करते हैं और यह और यह आ और पहले से को आल जिसको फिर से डाल निए चींब है तो यह कोई जो है भाहरा जा रहा है तो शायद इन कोईंस की प्रॉब्लम में क्योंकि यह वन रूपी का जो कॉइन है यह नया वाला कॉइन है 2017 का यह जो है तो न ऑसले प्रसे करते हैं कि यह कोई अंदर जाके बाहर आ जा रहा है तो हम दूसरे कहने से एक पर फिर से ट्रेकर आपको दिखाएंघे एक रुपई का जो है और कोई का ने मे Shot jakby देखे हैं कोई इसमत्य कोई से कर लिया और्ट यह इसकेप्त करिया अवर में D긴 अप्षाइड एकाड पानी निगलने लगा तो यह एक वाटर एट्यम है यह ऐक फंक्षुनल वाटर एट्यम हम को मिला है जंगली घाट बर्निंग घाट में और यह वाटर एट्यम काम करता चाह्थ और इसमें 2 option से card plus coin तो RFID card जो है अगर PBMC issue करता है अभी तक तो ऐसा कुछ खबर नहीं मिला है कि PBMC RFID cards issue कर रहा है पर अभी आप coin से जो है इस water item को use कर सकते हैं और यह water item एक ऐसा लौता water item अभी तक हम को मिला है अपने इस पूरे इन्वेस्टिकेशन में जो है सई से काम करता है और यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर आपको इसका फाउंडेशन स्टोन जो है 2019 में ले किया गया था और हम आपको दिखाना चाहेंगे यहां पर जो है इसका बोर्ड लगा हुआ आपको जिखाते हैं तो इसका इन्मांग्रेशन सेम जो है उनिस दिसमबर 2022 को वह था जिस्ताप में आप इन्माईशन डेशन आप ट्यू जो है वो डिस्फंक्शनल हो गहाता है तो इस वक्त जो है है हम लोग जस्ट पीजी यानिकी मोहनपूरा में तित वॉ mereka को बता दे हमने यह मिदे पूछ कि वॉट狂स तो हमको पता चला है कि हैं यह है शब्सक्षनल है और यह छो है अच्छे से और फुली फंक्शनल है यह सेकेंड वाटर एट्यम हमको जनली घाट बर्निंग गाट के बाद मिला है जो फुली फंक्शनल है और अच्छा से काम करता है अभी हम आगे जाएंगे और और भी वाटर एट्यम स्मार्ट टॉयलेट्स जो है काम करते हैं कि नहीं वह आपके यहाँ पर भी प्सक्रेशंस लोग आते हैं लोग अपने रिक्रीयेशिन के लिए तो यहां पर पानी जरुद मूश करके जो है पनी फैस कर सकता है तो यह वाटर एक पोस्कर लगा हुआ है जिसमें लिखा गया है अंढर मेंटेनेंस यह बोटर मुनिस Bye लगा और और शायद यह इंडियन ओयल ने पीवीमसी को डोनेट किया है क्योंकि आप पर इंडियन ओयल का ब्रैंडिंग भी है तो यह वोटर एटिम जो जो पर में लगाया गया है यह भी जो है नॉन फंक्शनल है और देखके लग रहा है कि पिछले काफी दिनों से नॉन फंक्शनल ह है और इसको जो है ठीक कराने की यह शायद कोशिच भी नहीं की गई है यह हम आपको बता दें तो कि यहां पर लोग जो है इसका यूज काफी जादा करेंगे पर यहां पर भी जो है यह वाटर एटियम डिस्फंक्शनल है तो इससे पहले हम आपने आपको जो है डेरी फार दिखाया था डेरी मैंंड़ UH जंग्ले बर्निंगहार्ट में आर मौहनपुला में और माध्र में वोदोनों काम कर रहे थे और यह इह इप्यू डिए उसमें यहां नहीं काम कर रहा पर यहां पर काम किनão पर दो कर रहे हैं और तो हम और भी स्कूरा हो मौनड़ay बाने कार रहे और कितने वाट रेटैंस कितने स्मार्ट तौलिट तो इस वक्त हम लोग है यह आई पींटी बिल्डिंग के सामने जो फिल पारकिंग्ग तो यह पीछे लोग बोधिशन की बड़ा पारकिंग है यहां पर यह पर यहां पर यहां पर अंथ्रपोलोजीकल मूजिएम थोह है मेल के लिए एक फी मेल के लिए और यह दोनों ही स्मार्व टोलट जो है इसका तोलेत वह में डिखा है जीए फिमेल से हम आपको दिखाना चाहेंगे यहाँ पर तोल इन्स नर मेंटेनिस और यह जो है इसका पैनल है वह bisu खुला हुआ है उसी। तरह से जो मेल वाला टॉलेट है उसमें भी लिखा गया है टॉलेट इंडर मेंटेनेंस दोर के ओपर और यह दोनों ही जो है डिस्फंक्शनल है दोनों ही नहीं काम करते हैं और यह काफी हाई फुट फॉल एरिया यहां पर काफी टूरिस्ट भी आते आप देखें यहां पर तो यहां पर बेचे आता है जो टूरिस्ट को टार्गेट करके बेचा जाता है और यहां पर भी जो स्मार्ट टॉलेट लगाए गया है यह डिसफंक्शनल है तो अभी तक पूरे पोर्बले मुनिसिपल काउंसल एरिया में हमको जो है एक भी आसा स्मार्ट टॉलेट नहीं जो की फंक्शनल हो जबकि वॉटर एटियम मेंसे हमको दो अइसे मिले जो की फंक्शनल थे पर स्मार्ट टॉलेट तक एक भी नहीं मिला है जो कि फंक्शनल हो तो इस वक्त जो है हम जीनार में गर्ल्स ऑस्टल के यहां पर खड़े हैं और मैं कैमरा इन से कहूंगा आपको और यह भी बीड होता है यहां पर शाम को और यहां पर भी जो है एक वाटर एटिम लगाया है और आप देख सकते हैं यह दिख कर सकते हैं अपने पानी रेकिन पूरा करने है जबकि यह एरिया में जो है काफी आदा जो है स्ट्रीट वेंडर रहते हैं और काफी आदा लोग यहां पर शाम को जो है स्नाक्स होगरा के लिए आते हैं तो यह वाटर एटियम जो जे एन्रम गर्ल्स ऑस्टिल के एंटरेंस के बिल्कुल बगल में रगा हुआ है यह टाइम पर एंडमन का एक बहुत ही आदा पॉपुलर टूरिस जस्टिनेशन है हमारे प्राइम मिनिस्टर मिस्टर नरेंद्र मोदी जब आये थे तब उन्होंने इस फ्लाइक पॉइंट का इन्यागरेशन किया था और इस फ्लाइक पॉइंट के पार्किंग में भी पीवी यहां पर देखे लगा दिया यूरिनल फाइव टॉपीज टैन और शाहिद यहां पर किसी को बैठा दिया गया है जो कि यहां पर पैसा करता है लोगों से टॉलेट जाने के लिए जबकि यह टॉपुलेट को स्मार्ट टॉलेट को इसलिए इसमें डालके लोग जा सके या और फाइडी कार्ड लगा कर जो है लोग जो है इसका इस्तमाल कर सके मैं लेस और जो अटो क्लीन हो जो अंदर से अपना पॉट लगा गया था तो पूरे पोड़ में कहीं भी स्मार्ट टॉलेट नहीं है उसी तरह से यहां पर भी जो फ्लैक पॉइंट में जो पार्किंग फफीर यहां पर फिरड़ लोगों को टॉलेट में करने के दिये उसको उनको जिम्मेदारी दिया तो स्मार्ट टोलेट को पूरा परपस है वो डिफीट हो जाता है आप इधर आईएगा हम आपको दिखाएंगे यहां पर जो जिसमें कॉइन इंसर्ट किया था उसको अटा दिया गए यहां पर जो है नॉर्मल कॉलिंग बेल वाला स्विच लगा दिया गया जिसके उपर लि आदमी जो है अंदर जो है टॉलेट जाएगा और बाहर आकर बटन दबाकर फ्लश करें तो इस तरह का यहां पर सिस्टम बनाया गया है जो की टोटली जो है अजूबा है तो पोडलेर मुनिसिपल काउंसिल के जिस किसी भी ऑफिसर के दिमाग में यह जो आइडिया है यहा बाहर एक फ्लेश बटन लगा लिया कि अंदर जाओ टॉलेट करो बाहर आके फ्लेश बटन दबा दो और स्मार्ट टॉलेट इंस्टॉल करने के लिए इतना पैसा खर्चा करने के बाद भी यहां पर एक आदमी को डेप्यूट करना पड़ता है कि जो पांच और दस रुप जौए है कि अब जितना आपको और अंधर आपको आज पोडियर मुनिसिपल कौन्सल के बहुत सारे स्मार्ट टॉ capitalism का इंसा इंव में मीले और स्मार्ट placement geen लेकिन इसको जो है कन वरोड कर दिया घिर नौर्मल चैन है ने hope the आईडिया प्ल्ट जो भी ऑन्टिया गया तो इन स्मार्ट ट्वालेट्स और वाटर एटियम्स में जो है लाकों रुपए पोर्बलर मुनिसिपल काउंसिल ने खर्च किया होंगे पर इनको जो है प्रॉपरली मेंटेन नहीं किया जा रहा जिसके वज़े से लोगों को इसका फाइदा नहीं मिल रहा कोई भी चीज लगा कि क्या फाइदा जब लोग उसको यूजी नहीं कर पाएंगे तो यह बहुत बड़ा क्वेश्चिन है पॉबलर मुनिसिपल काउंसिल के लिए कि उन्होंने स्मार्ट सिटी प्रजेक्ट के नाम पर इतना स्मार्ट टॉयलेट वॉटर एटियम तो लगा दिया गया पर उसको मेंटेन क्यों नहीं कर पा रहे हैं और लोगों को उन्स्मार्ट टॉयलेट्स और वॉटर एटियम्स का जो है जब ऑपरेशनल थे क्या इनका यूज जो है उस मात्रा में होता था क्या इतना यूज होता था उनका की इनका लगाना जस्टिफाइड था क्या यह स्मार्ट टॉलेट्स और वाटे रेटियम सही में पॉब्लिक के लिए जो है किसी तरह का यह यूनों यूसफुलनस रखते हैं कि यह सब काफी बड़े क्वेश्टेंस है छूपर्य खरचा करके इसेसमेंट न्यूंस लाखले सुक्राब्रेश और में चाहूंगा की जो अतह इंवशिचיट करें कि क्या इनस्मार्ट टॉलेट्स ओर श्थेश्यान यूपद्ट लगाने के लिए कि वोड ब्लेर मुनिसिपल काउंसिल के किसी भी ऑफिशल ने किसी भी एलेक्टेट रिंटेटरी में किसी तरह का किक बैक लिया है क्या क्या क्योंकि जब आप कहीं भी एक वाटर एकि स्मार्ट लगाते हैं आपको पादा चल जा जाते कि कितना यूज उसको पॉब्लिक कर र भी नहीं कर रही उनका यूज जो है वो जब चलते थे तब भी काफी कम था तो यह सोचने वाली बात है कि क्या इन कंपनीज में इन्हों ने वाट रेटियम्स और स्मार्ट टॉलेट को इंस्टॉल किया इन्हों सब्सक्राइब करने के लिए तो यह बहुत बड़ा एक सवाल है और इसको भी इन्वेस्टिगेट करना चाहिए और साथ ही साथ अगर वाट टॉलेट लग रहे हैं तो उनको प्रॉपरली मेंटेन करना चाहिए जल से जल सारे स्मार्ट टॉलेट और वाटर एटियम्स को ठीक करें और जो है उनको फंक्शनल बनाए ताकि पब्लिक का यूज आए सिर्फ पब्लिक का पैसा ड्रेन में बाने से नहीं होता पब्लिक के लिए अगर एक रुपए खर्च करते हो तो पब्लिक को उसका दस रुपए का फाइदा भी मिलना चाहिए सोच के प्रोजेक्ट जो